नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सेलमन ऑयल के फ़ायदे और कुछ नुकसानों के बारे में। अब जो लोग नहीं जानते कि सेलमन ऑयल क्या होता है, सबसे पहले बता दूँ कि दोस्तों सेलमन ऑयल वो चीज़ होती है जो कि सप्लीमेंट के रूप में आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, इसमें मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड कई प्रकार से हेल्थ को फ़ायदा पहुँचा सकता है, कई शोधों में इसकी पुष्टि भी हो चुकी है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं सबसे पहले सैल्मन ऑयल के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, फिर बाद में आपको बताएंगे इसके कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाने के लिए ये फ़ायदेमंद माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, कई शोध में ये स्पष्ट हो चुका है कि सैल्मन ऑयल में पाए जाने वाला ओमेगा थ्री फैटी एसिड ट्राइग्लिसराइड को कम करने और एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को इंक्रीज करने में फ़ायदेमंद होता है। ट्राइग्लिसराइड खून में पाए जाने वाला एक प्रकार का फैट होता है, इसका स्तर बढ़ जाने से हार्ट रोग और स्ट्रोक का जोखिम बढ़ जाता है। इस तरीके से देखा जाए तो यह ट्राइग्लिसराइड का जो लेवल है उसको कंट्रोल में रखता है, जिससे इस प्रकार की गंभीर बीमारियों से बचा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों यह त्वचा और आंखों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। जी हाँ, ओमेगा थ्री फैट का पर्याप्त सेवन आपकी आइज़ की हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। इतना ही नहीं दोस्तों, यह आंखों की कई प्रकार की बीमारियों से भी आपको बचाकर रख सकता है। इसके अलावा दोस्तों यह ब्लड फ्लो को बेहतर बनाता है। जी हाँ, सैल्मन ऑयल में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड का उपयोग करके आपका शरीर नाइट्रिक ऑक्साइड नामक एक यौगिक बना सकता है। नाइट्रिक ऑक्साइड खून वाहिकाओं को आराम देते हुए रक्त प्रवाह में सुधार का काम करता है, इससे ब्लड प्रेशर कम होता है। इसके अलावा दोस्तों यह वजन को कंट्रोल करके रखता है। जी हाँ, कुछ अध्ययनों से यह स्पष्ट हुआ है कि लाइफस्टाइल में बदलाव करने के साथ आहार में ओमेगा थ्री फैटी युक्त सैल्मन ऑयल को शामिल करने से वजन को कंट्रोल में रखने में हेल्प मिलती है। जानवरों पर किए गए एक अध्ययन में शोधकर्ताओं ने पाया कि ओमेगा थ्री फैट युक्त सप्लीमेंट लेने से शरीर में अतिरिक्त जो एक्स्ट्रा फैट जमा हो जाता है उसका खतरा कम हो जाता है, जिससे कि मोटापा बढ़ता नहीं है और वजन को ये कंट्रोल में रखता है। तो दोस्तों ये तो थे इसके कुछ फ़ायदे, लेकिन इसके साइड इफेक्ट को नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं कर सकते। तो वो साइड इफेक्ट कौन-कौन से हैं, चलिए वो भी जान लेते हैं। दोस्तों सैल्मन ऑयल सप्लीमेंट ज़्यादातर लोगों के लिए वैसे तो सुरक्षित माना जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर इसका सेवन कर लिया जाए तो इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं और वो क्या-क्या हैं, जैसे कि इससे आपको उल्टी आने की समस्या हो सकती है, आपको दस्त शुरू हो सकते हैं, आपको सीने में जलन जैसी तकलीफ़ें देखने को मिल सकती है। तो ये सारे वो साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि इसका ज़्यादा सेवन करने से आपको हो सकते हैं। इसके अलावा अगर आप खून को पतला बनाने वाली दवाओं का सेवन कर रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में तो बिल्कुल भी इसका सेवन ना करें, क्योंकि यह आपको रक्त स्राव के जोखिम को बढ़ा सकता है। जी हाँ, इस सिचुएशन में इसका बिल्कुल यूज़ ना करें। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि सेलमन के फ़ायदों को प्राप्त करने के लिए सेलमन मछली या फिर सेलमन सप्लीमेंट का सेवन भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसका कभी-कभी आप सेवन करेंगे तो ठीक रहेगा, लेकिन इसका ज़्यादा मात्रा में रेगुलर रूप से बिल्कुल भी सेवन ना करें, क्योंकि अंत में कहा जाए तो ये एक तरह से एक सप्लीमेंट ही है। तो इसका अगर सेवन भी करना है तो एक लिमिट में रहकर करेंगे तो ये ठीक है, नहीं तो ज़्यादा अगर मात्रा में कराया जाए तो जो जो साइड इफेक्ट हो सकते हैं वो हमने आपको बता दिए। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की एक और अहम जानकारी जो कि थी सैल्मन ऑयल के कुछ बेनिफिट्स के बारे में और कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगी होगी।
दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कीजिए और पास में दिए गए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ऑल के बटन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।